नमस्कार दोस्तों, मुझे भारत में महागठबंधन के बारे में तो उतना नहीं पता, लेकिन israel में महागठबंधन की सरकार बन गई है, क्योंकि कल वहां की पार्लियामेंट में वोटिंग हुआ और जो 12 साल का कार्यकाल था Benjamin Netanyahu का वो एंड हो चुका है और नए प्राइम मिनिस्टर चुने जा चुके हैं Naftali Bennett. यहां पर आप न्यूज देख सकते हो, Israel gets new government to end Netanyahu 12 year rule. और खास बात यह है कि जस्ट एक वोट की मेजॉरिटी की ये सरकार है। जी हां, जितना भी मेजॉरिटी चाहिए था एग्जैक्टली उतना ही वोट उनको पार्लियामेंट में मिला है। कब तक चलेगा, क्या होगा, ये पूरी सरकार है क्या, कौन-कौन शामिल है, क्या यहां पर netanyahu को जेल जाना होगा, सभी क्वेश्चंस के आंसर मैं इस वीडियो में देने वाला हूं। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगर आप UPSC की तैयारी कर रहे हैं तो इसके बारे में सारी जानकारी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहां से आप हमारे ऐप को भी डाउनलोड कर सकते हैं। सबसे पहले हम देखेंगे कि यहां पर हुआ क्या है। देखिए, कल पार्लियामेंट में, वहां की जो पार्लियामेंट है उसका नाम है knesset. उस पार्लियामेंट के अंदर टोटल 120 सीट्स हैं, तो जाहिर सी बात है यहां पर अगर मेजॉरिटी चाहिए तो 61 वोट्स चाहिए होगा। जो लेटेस्ट इलेक्शन हुआ था, वैसे आप देखो तो 2018 से लगातार वहां पर इलेक्शंस हो रहे हैं। जो लेटेस्ट इलेक्शन हुआ था मार्च 2021 में, ये फोर्थ इलेक्शन था और उस समय भी किसी को भी मेजॉरिटी नहीं मिला। इनफैक्ट पूरे israel के इतिहास में अगर आप देखिए कोई भी एक सिंगल पार्टी को कभी भी मेजॉरिटी नहीं मिला है। जी हां, यहां पर हमेशा कोएलिशन की सरकार बनी है। और ये आप देख पाओगे जो लेटेस्ट रिजल्ट आया था पिछले वाले इलेक्शंस का, यहां पर जो netanyahu की पार्टी है लिकुड पार्टी, इनको सबसे ज्यादा वो, वोट मिले थे, सीट मिला था मतलब 30 सीट्स। और वहां पर याद रखिएगा प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेटिव के तौर पर जो सीट्स हैं वो एलोकेट किए जाते हैं, मतलब जो टोटल वोट्स मिलता है उसके हिसाब से सीट्स एलोकेट किए जाते हैं। और मिनिमम एक पार्टी को israel के अंदर 3.25% वोट होना चाहिए ताकि वो यहां पर जो है सीट्स मिल पाए उसको israel की knesset के अंदर। तो लिकुड पार्टी, netanyahu की पार्टी को सबसे ज्यादा यहां पर सीट्स मिला, क्योंकि यहां पर ये लोग मेजॉरिटी नहीं जुटा पाए, सरकार नहीं बना पाए। इसी की वजह से जो सेकंड लार्जेस्ट पार्टी है यश एटिड पार्टी, इनको यहां पर मौका दिया गया। तो ये जो नई कोएलिशन बनी है, ध्यान रखिएगा, एक तो यश एटिड पार्टी है इसके अंदर और ये जो यामिना पार्टी है, ये दो मेन पार्टीज हैं। इनफैक्ट जो अभी के लिए नए प्राइम मिनिस्टर बने हैं Naftali Bennett, वो आपका यमिना पार्टी से ही बिलोंग करते हैं। जी हाँ, मैं इसके बारे में भी आपको बताऊंगा। तो ये दो मेन पार्टीज हैं और बाकी के कई सारे कोएलिशन पार्टनर्स हैं, जो कि कुछ पार्टनर्स यहां पर सेंटर से बिलोंग करते हैं, कुछ राइटिस्ट हैं काफी ज्यादा, कुछ लेफ्ट, लेफ्ट से बिलोंग करते हैं। इन सब के बारे में भी हम देखेंगे। लेकिन अल्टीमेटली यहां पर इन्होंने क्या किया, क्योंकि ये जो पार्लियामेंट है, knesset है 120 मेंबर्स का, इसमें से एक मेंबर एब्सेंट हो गया कल, जिसकी वजह से जो मेजॉरिटी चाहिए थी वो 60 वोट्स की, 60 वोट्स की मेजॉरिटी चाहिए थी और फाइनली यहां पर इनको 60 वोट्स मिल गया और 59 अगेंस्ट गया। तो जस्ट आप इस नंबर से समझ सकते हो कि कितनी थिन मेजॉरिटी है, मतलब जस्ट एक वोट का मेजॉरिटी है, कब तक ये चलेगा, क्या होगा वो तो समय बताएगा, लेकिन अभी के लिए Benjamin Netanyahu prime minister पद से हट गए हैं और नए प्राइम मिनिस्टर बन गए हैं Naftali Bennett. क्योंकि ये पूरा जो काम हुआ है, ये अगर आप देखोगे पिछले दो साल तीन साल में, तो 2018 के बाद ये चौथा इलेक्शन मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया, जिसकी वजह से लॉन्ग पॉलिटिकल डेडलॉक हो रखा था, कोई भी यहां पर सरकार नहीं बना पा रहा था, क्योंकि पहले से प्राइम मिनिस्टर बने हुए थे Benjamin Netanyahu, इसीलिए वो कंटिन्यू कर रहे थे, क्योंकि जब तक नया प्राइम मिनिस्टर नहीं चुना जाएगा तब तक वही वही कंटिन्यू करेंगे। लेकिन ये जो कोएलिशन बना है ये काफी ज्यादा चौंकाने वाला है, क्योंकि पहली बार इसके अंदर आपको अरब पार्टी देखने को मिलेगी सरकार के अंदर। अब देखिएगा अरब पार्टी क्या है, वहां पर आपको पता होगा israel के अंदर जूइश पॉपुलेशन तो रहती है, लेकिन बीस परसेंट के आसपास अरब पीपल भी रहते हैं वहां पर। जब जब आपके कई सारे वॉर्स वगैरह हुए थे तो काफी सारे जो पैलेस्टीनियंस हैं, अरब पीपल हैं, वो आपके शिफ्ट हो गए थे वेस्ट बैंक के अंदर, कुछ गाजा पट्टी में अंदर, लेकिन कई सारे जो लोग हैं अरब जो पीपल हैं वो आपके israel के अंदर ही रहते हैं, जो कि काफी हद तक बताया जाता है कि दे आर प्रो पैलेस्टीनियंस, उनके कॉज को लेकर कि दोनों चीजें होनी चाहिए, मतलब कि israel भी होना चाहिए और पैलेस्टीन भी होना चाहिए। तो इनकी जो पार्टीज हैं उनको भी काफी हद तक सीट्स मिलता है, तो पहली बार इस कोलिशन के अंदर वो भी इसमें आए हैं। अगर हम बेनेट की बात करें तो देखिए बहुत ही ज्यादा अल्ट्रा नेशनलिस्ट बताए जाते हैं, लेकिन यहां पर उन्होंने अपने स्पीच में कहा है कि जो डाइवर्सिटी है नए कोलिशन की वो यहां पर वो सेलिब्रेट करेंगे और किसी भी पोलराइजेशन को, को नहीं होने देंगे। उन्होंने इसके लिए लेकर वार्निंग दी है। अब यहां पर एक इंटरेस्टिंग चीज देखिएगा, अभी के लिए प्राइम मिनिस्टर कौन बना है, Naftali Bennett. Naftali Bennett जो है वो बिलोंग करते हैं यामिना पार्टी से, लेकिन यहां पर सब जो इस कोलिशन के अंदर सबसे ज्यादा सीट है वो किसके पास है, यश अतीत। तो यश अतीत के जो लीडर हैं याइर लापिद, I am sure आपने सुना होगा रिसेंटली इसके बारे में, तो इनको यहां पर दो साल के बाद प्राइम मिनिस्टरशिप दिया जाएगा। जो बेनेट हैं वो यमिना पार्टी से वो अब हट जाएंगे 2023 में, और बाकी का जो दो साल का कार्यकाल है, क्योंकि टोटल फोर इयर्स का वहां पर टर्म होता है प्राइम मिनिस्टर का, तो यश अतीत पार्टी के जो लापिद हैं वो यहां पर दो साल प्राइम मिनिस्टर रहेंगे, लेकिन वो सेकंड टाइम होगा। अब आपको पता ही है इसमें कई सारी चीजें हो सकती हैं। दो हज़ार तेईस के बाद क्या यहां पर जो बेनेट हैं क्या वो सौंपेंगे उनको, क्या वो अपना यश अतीत के पार्टी के लीडर को वो बनने देंगे प्राइम मिनिस्टर, वो तो समय बताएगा। लेकिन इस तरह का कुछ कोएलिशन बना है कि इन दोनों के बीच में हाफ हाफ टर्म जो है वो शेयर किया जा रहा है। और इसके अलावा बाकी की जो छह पार्टीज हैं वो भी आप यहां पर देख सकते हो, ये आपको अलग अलग देखने को मिलेगा। जैसे सेंटर राइट पार्टी हो गया, सेंटर लेफ्ट पार्टी हो गया, लेबर पार्टी हो गया, और अरब राम जो पार्टी आप देख पाओगे वो भी इसके अंदर शामिल हुए हैं। तो टोटल जो कोएलिशन था वो बताया जा रहा था सिक्सटी टू मेंबर्स का है knesset के अंदर, लेकिन इसमें से भी कुछ लोग बैकआउट कर गए, जिसकी वजह से सिक्सटी वोट्स यहां पर मिले हैं। अगर हम netanyahu की बात करें तो आप देख सकते हो कि he has been the most dominant Israeli politician of his generation. तो दो हज़ार नौ से वो लगातार प्राइम मिनिस्टर बने हुए थे। इनफैक्ट नाइनटीन नाइंटी सिक्स से नाइनटीन नाइंटी नाइन के बीच में भी वो प्राइम मिनिस्टर पद के पद पर जो है उन्होंने सर्व किया था। लेकिन पिछले दो साल से जैसा मैंने बताया कि वो मेजॉरिटी नहीं जुटा पा रहे थे और कुछ करप्शन के चार्जेस भी लगे हैं, वो हम एंड में बात करेंगे। लेकिन यहां पर अगर हम Naftali Bennett की बात करें जो नए प्राइम मिनिस्टर बने हैं, जैसा मैं आपको बता रहा था कि he has been the ultra nationalist Yamina party से बिलोंग करते हैं और वो जूइश सेटलमेंट को एक तरह से काफी ज्यादा सपोर्ट करते हैं। मतलब उनका कहना है कि जो जो वेस्ट बैंक हो गया, यहां पर जूइश पॉपुलेशन रहनी चाहिए। मतलब वो जेरूसलम का ये जो पूरा मुद्दा है ना, वेस्ट बैंक का, पैलेस्टीन का जो मुद्दा है, उन्होंने अभी तक हमेशा से उसको रिजेक्ट किया है और 2013 से ये इसराइल के पॉलिटिक्स में आए हैं। उसके पहले अगर आप देखो तो एक काफी बड़े बिजनेसमैन थे, इन्होंने, इनके पास बहुत सारा पैसा भी है और netanyahu के पार्टी में उन्होंने सर्व भी किया है। जी हाँ, he has been the defence minister in Netanyahu government. तो पहले उन्होंने उनको सपोर्ट भी किया हुआ है, तो ये भी आपको यहां पर ध्यान रखना है। इसके अलावा अब जाकर इन्होंने ये कहा है कि क्योंकि पॉलिटिकल टर्मॉइल से गुजर रहा था पूरा इसराइल, इसलिए हम यहां पर एक साथ आए हैं। लेकिन डेफिनेटली आप कह सकते हो क्योंकि ये बहुत ही बड़ा ऑपोजिशन के आ, का जो कोलेशन है, इसमें उनका जो एक प्रॉमिस था कि वो यहां पर वेस्ट बैंक के अंदर भी जूइश पॉपुलेशन को सेटल करेंगे, वो ऐसा अभी के लिए नहीं होगा, आप कह सकते हो। लेकिन इस पूरे अलायंस के अंदर आप देखोगे तो बहुत ज्यादा प्रॉब्लम्स आपको देखने को मिलेगी। सबसे पहले तो मैंने आपको यह बताया कि यहां पर जो अरब माइनॉरिटी की पॉपुलेशन है उसके बिलोंग से जो पार्टी आई है इसके अंदर, वो भी इसके अंदर शामिल है, जिसकी वजह से आप कह सकते हो कि यहां पर बहुत ही थिन मेजॉरिटी है। और इनका बस एक ही मकसद था, अगर आप कॉमन ग्राउंड देखोगे तो netanyahu को हटाना, यही एक मेन मकसद था। अदरवाइज आइडियोलॉजिकली अगर आप देखो, किसी भी पर्पस के तौर पर देखो, यहां पर आपको समानता देखने को नहीं मिलेगी और इसी की वजह से काफी ज्यादा फ्रजाइल बताया जा रहा है। और यहां पर यह भी बताया जा रहा है कि जो बहुत ही हॉट जो जो इश्यूज हैं, जो मुद्दे हैं काफी ज्यादा गंभीर, जैसे कि पैलेस्टीनियन वाला इशू हो गया, इसको ये लोग रेज नहीं करेंगे। और जो डोमेस्टिक रिफॉर्म्स हैं उसी पर मोस्ट प्रोबेबली नई सरकार के द्वारा फोकस किया जाएगा। जहां तक पैलेस्टीनियंस का सवाल है, जब पैलेस्टीनियन से पूछा गया कि नई सरकार बन रही है, netanyahu बाहर जा रहे हैं, तो आपका इसको लेकर क्या सोचना है, तो ज्यादातर लोगों ने यही कहा कि देखिए ऐसा कोई बहुत बड़ा चेंजेस तो हमें देखने को नहीं मिल रहा है, क्योंकि पहले जो सरकार थी, इसके बाद जो नए प्राइम मिनिस्टर बने हैं, he is also from the right perspective, वो भी सपोर्ट नहीं करते हैं पैलेस्टीन को, तो उनके लिए ऐसा कोई बहुत ज्यादा डिफरेंस देखने को नहीं मिल रहा है। जहां तक अब हम बात करें netanyahu की, देखिए उनके ऊपर कई सारे करप्शन के चार्जेस लगे हैं, कई सारे आरोप लगे हैं कि उन्होंने इलिजिटिमेट यूज ऑफ पावर किया है। बेसिकली अगर मैं आपको बताऊं तो टोटल तीन केस आपको देखने को मिलेगा और इस केस को अलग अलग नंबर से जाना जाता है, थाउजेंड, टू थाउजेंड, फोर थाउजेंड। एक केस है केस वन थाउजेंड, इसके अंदर बेसिकली उनके ऊपर आरोप लगा है कि उन्होंने यहां पर अपने फ्रेंड से या फिर किसी दूसरे से यहां जो गिफ्ट है उसको रिसीव किया और उसके उस बेसिस पर उनको फेवर किया है। सिगार हो गया, बॉटल ऑफ शैंपेन हो गया, इसको यहां पर दिया है। तो बेसिकली इसको कहा जाता है fraud and breach of trust, ठीक है। तो एक केस ये चल रहा है। दूसरा केस है उसमें भी यहां पर fraud and breach of trust का मामला है, जिसमें यहां पर बताया गया है कि जो इजरायली न्यूज़पेपर था उनको इन्होंने सपोर्ट किया और इजरायली न्यूज़पेपर ने एक तरह का पॉजिटिव इमेज बनाने की कोशिश की है netanyahu के ऊपर। और तीसरा केस है, बिलोंग करता है case 4000 and it is related to bribery, fraud and breach of trust. इसमें यहां पर उनके ऊपर आरोप लगा है कि जो टेलीकॉम जायंट है उनके शेयर होल्डर्स को उन्होंने फेवर किया है ताकि अगेन उनको उनकी जो इमेज है वो पॉजिटिव इमेज रहे, जो न्यूज़ मीडिया वगैरह हो गया उसमें कवरेज उनको अच्छी मिलती रहे। तो इस तरह के कुछ चार्जेस मिले हैं और इनके ऊपर ऑलरेडी ट्रायल स्टार्ट हो गया है। पिछले ही महीने में आपने देखा होगा कि ये कोर्ट गए थे और ट्रायल उनके ऊपर ऑलरेडी स्टार्ट हो गया है। और netanyahu ने कहा है कि यहाँ पर ये सारी चीजें विच हंट हैं एक प्रकार से, जो मीडिया ट्रायल है वो किया जा रहा है, जो पॉलिटिकली मोटिवेटेड कैंपेन हो गया वो उनके अगेंस्ट चला जा रहा है। उन्होंने कहा कि जो भी मैं गिफ्ट्स वगैरह हो गया रिसीव कर रहा हूं अपने फ्रेंड से, ये लॉ के अगेंस्ट नहीं है। मतलब कि उन्होंने अपने आप को दोषी करार नहीं माना है। अगर हम बात करें कि क्या वो जेल जा सकते हैं तो देखिए ब्राइबरी का अगर चार्ज उनके ऊपर प्रूव हो जाता है तो 10 साल की सजा है, फ्रॉड एंड ब्रीच वाला अगर मामला सामने हो जाता है तो 3 साल की सजा है। लेकिन ये वर्डिक्ट इतना जल्दी नहीं आएगा, तो अभी के लिए आप समझ सकते हो कि ये जो पूरा ट्रायल वगैरह है वो काफी लंबे समय तक चलता रहेगा। हाँ, अगर वो इस चीज को मान लेते हैं कि हाँ मैंने मिस्टेक किया है, गलती की है, तब ये चीजें जल्दी हो सकती हैं। अगर वो कन्विक्ट भी हो जाते हैं, अगर किसी कोर्ट के द्वारा कन्विक्शन दिया भी जा सकता है कि अगर वो आरोप हैं, तो अगेन वहां पर भी आप देखोगे तो बहुत सारे अपील्स होते हैं, तो वो अपील लगने में भी कई साल लग जाएंगे। इसके अलावा अगर हम एक एग्जाम्पल की बात करें तो israel के फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर हैं ओलमर्ट, इनको यहां पर जेल भेजा गया था। बेसिकली 2008 में अगर आप देखोगे तो इनके ऊपर इन्वेस्टिगेशन स्टार्ट हुआ था, करप्शन के चार्जेस लगे थे और ये अपने पद से हट गए थे, प्राइम मिनिस्टर के पद से नहीं, जो पार्टी का पद होता है उस पर हट गए थे। और आगे चलकर 2008 में जैसा मैंने बताया कि netanyahu जीत कर आ जाते हैं और उसकी वजह से उसके बाद से ये कन्विक्ट हो गए, जिसकी वजह से करीब 16 महीना उनको जेल में बिताना पड़ा था। तो एक एग्जाम्पल है ऐसा कि फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर यहां पर जेल गए हैं, लेकिन अभी के लिए इसमें रिसेंट टाइम्स में आप ये नहीं कह सकते कि शॉर्ट टर्म में netanyahu को जेल जाना होगा। हाँ, अगर आगे चलकर बहुत जल्दी ट्रायल वगैरह जल्दी पूरा हो जाता है और नई सरकार यहां पर उसको फॉरवर्ड कर देती है तो वो एक अलग बात होगा। तो आई होप कि इस पूरे वीडियो के माध्यम से आपको समझ में आ गया होगा कि israel के अंदर जो पूरा नया सिस्टम आया है उसमें क्या-क्या इंपॉर्टेंट चीजें थी वो मैंने आपको बता दिया। जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग, बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन आपके लिए है related to vice president of India. ठीक है, तो जो भारत में वाइस प्रेसिडेंट है उनसे रिलेटेड दो स्टेटमेंट है, इसको ध्यान से करिएगा, काफी कंफ्यूजिंग हो सकता है, आपको लग सकता है वो करेक्ट है गलत है जो भी है। इसका जो राइट आंसर है आपको पता ही है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो आपको मिलेगा ही, अगर आप वहां पर नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम, टेलीग्राम से भी आप इसका राइट आंसर ले सकते हैं। मैं कई सारे एमसीक्यूज यहां पर डालता रहता हूं, स्टोरीज के फॉर्म में आप जाकर प्ले कर सकते हो। बाकी अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए, अलग-अलग सोशल मीडिया पर जुड़ना चाहते हैं तो आ सकते हैं। और अगर आपको इकोनॉमी पढ़ना है, किसी भी exam की तैयारी करनी है तो यहाँ पर डेफिनेटली हमारे ऐप को डाउनलोड करिए। आई होप कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.